नमस्कार। मोक्ष के व्याकरण पाठ्यक्रम में आप सबका स्वागत है। Sanskrit Shastranam Parichayaparigyanam इस विषय में आज हम भारतीय दर्शनों का परिचय प्राप्त करेंगे। दर्शन शास्त्र के ग्रंथों का परिचय। दर्शन किसे कहते हैं? दर्शन शब्द का अर्थ है दृश्यते अनेन इति दर्शनम। यह दृश्य धातु से निष्पन्न है। ज्ञान चक्षुषा यत आत्मा इत्यादि अलौकिकम वस्तु गृह्यते तद दर्शनम। ज्ञान के द्वारा जो हम आत्मा आदि का अलौकिक ज्ञान प्राप्त करते हैं वही दर्शन है। जिस साधन से यह विश्व है, यह वस्तु है, यह ब्रह्म है, जीवात्मा है, प्रकृति है, यह दिखाई देता है, उसे ही हम दर्शन कहते हैं। दर्शन को इंग्लिश में फिलॉसफी कहते हैं। इस फिलॉसफी शब्द को दो भागों में यदि बांटें तो फिलोस और सोफिया लैटिन भाषा के शब्द हैं और इन दोनों के पदों से बना हुआ जो शब्द है लव और विजडम, अर्थात दृश्यते तत्वम, जो तत्व हमें दिखाई देता है उसके प्रति हम प्रेम करें और बुद्धि से हम आत्मरूप ब्रह्म रूप हो जाएं, यही दर्शन है। दर्शन शास्त्र का यथार्थ है तत्व दर्शन। ज्ञान का विज्ञान होता है दर्शन शास्त्र। यथार्थ स्वरूप का तार्किक विवेचन दर्शन है, ऐसा राधा कृष्ण जी की कल्पना है। प्रदीप सर्व विद्यानाम उपाय सर्वकर्मणाम आश्रम सर्वधर्माणाम शश्वत आन्वीक्ष कीमता। दर्शन भी दो प्रकार के हैं, वैदिक जिन्हें हम आस्तिक दर्शन कह सकते हैं और दूसरे प्रकार के हैं नास्तिक दर्शन। न्याय दर्शन, वैशेषिक दर्शन, सांख्य दर्शन, योग दर्शन, पूर्व मीमांसा दर्शन और उत्तर मीमांसा दर्शन, इन्हें हम आस्तिक या वैदिक दर्शन कह सकते हैं। अवैदिक दर्शन या नास्तिक दर्शनों में तीन दर्शन हैं, चार्वाक, बौद्ध दर्शन और जैन दर्शन। सबसे पहले न्याय दर्शन को देखें। न्याय शब्द का अर्थ है नियते प्राप्यते अयनम मोक्षो येन असौ न्यायः, तो इसको हम कहते हैं न्याय दर्शन। न्याय दर्शन सर्वशास्त्रों का उपकारक शास्त्र है। पांच अध्यायों में न्याय दर्शन की रचना की गई है। न्याय सूत्र के सूत्रकार हैं गौतम। इनका समय है 500 ईसा पूर्व। ये प्रमाण शास्त्र है, ज्ञान साधन है और यथार्थता का निर्णय करना इसका मुख्य विषय है। न्याय के अनुसार प्रमाण प्रमेय आदि 16 पदार्थों का यथार्थ ज्ञान और निश्रेयस ही अधिगम है, यह जीवन का साधन है। ज्ञान के बिना मुक्ति नहीं होती है, ऐसा भी न्याय दर्शन का कथन है।
न्याय दर्शन को पदार्थ मीमांसा शास्त्र कहा है और न्यायवार्तिक पर्याय ग्रंथ की रचना वाचस्पति मिश्र ने की। न्यायवार्तिक पर्याय परिशुद्धि इस पर उदयन ने एक ग्रंथ लिखा। न्याय कुसुमांजलि ग्रंथ उदयनाचार्य ने लिखा और लौगाक्षी टीका लिखी, पदार्थ खंडनम पदार्थ माला लौगाक्षी ने लिखी। तो इसके अतिरिक्त न्याय के साथ ही जुड़ा हुआ दूसरा जो दर्शन है वो वैशेषिक दर्शन है। इसका अर्थ है विशेष पदार्थ को स्वीकार करने वाला दर्शन ही वैशेषिक दर्शन है। ये न्याय शास्त्र का समान तंत्र दर्शन है। इस दर्शन का लक्ष्य बाह्य जगत की विस्तृत रूप से समीक्षा करना है। इसमें सात पदार्थों की मान्यता दी गई है, सामान्य विशेष आदि करके। महर्षि कणाद ने रचना की। इसमें 10 अध्याय 370 सूत्र हैं। इसे औलिक दर्शन भी कहते हैं। यह दो प्रकार का शास्त्र है। पदशास्त्र में व्याकरण आ जाता है और पदार्थ शास्त्र में कणाद का शास्त्र आ जाता है। महर्षि कणाद ने वैशेषिक दर्शन की रचना की। पदार्थ तत्व निरूपणम रघुनाथ शिरोमणि ने लिखा। पदार्थ धर्म संग्रह भाष्य प्रशस्त पाद ने लिखा। टीका पदार्थ चंद्रिका टीका शारंगधर ने लिखी। सांख्य दर्शन की रचना कपिलाचार्य ने की। इसमें प्रकृति और पुरुष मुख्य तत्व हैं। सत्कार्यवाद सांख्य दर्शन का प्रमुख सिद्धांत है। सम्यक रूप से क्रम पूर्वक इसमें 25 तत्वों का संख्यान किया गया है, इसीलिए इसको सांख्य दर्शन कहते हैं। सांख्य कारिका की रचना ईश्वर कृष्ण ने की। सांख्य कारिका भाष्य गौड़पादाचार्य ने लिखा। सांख्य कारिका टीका कुल मुनि कृष्ण मिश्र भवदेव और योगानंद ने इसके ऊपर सांख्य तत्व कौमुदी और सांख्य परिभाषा ग्रंथ लिखे। योग दर्शन के प्रवर्तक महर्षि पतंजलि हैं, इन्होंने योग दर्शन लिखा है और इसके ऊपर तत्व कौमुदी वाचस्पति मिश्र ने, योग वार्तिकम विज्ञान भिक्षु ने, प्रदीप टीका भाव गणेश ने और चंद्रिका अनंत देव ने ये ग्रंथ लिखे गए। मीमांसा दर्शन भी दो प्रकार से हमें मिलता है, उसके दो भाग मिलते हैं, पूर्व मीमांसा, उत्तर मीमांसा। पूर्व मीमांसा वेद के पूर्व भाग को कहते हैं, इसलिए जैसा विचार वेद का है उसी विषय को यहाँ बताया गया। कर्म के विषय में विचार है, कुर्वन इह कर्माणि जिजी विषेत शतम समाह। आचार्य जैमिनि ने पूर्व मीमांसा ग्रंथ लिखा, कुमारिल भट्ट ने श्लोक वार्तिक ग्रंथ लिखा, मंडन मिश्र ने विधि विवेक भावना ये ग्रंथ लिखे। उत्तर मीमांसा को वेदांत दर्शन भी कहते हैं, इसको उपनिषद भी कहते हैं। उपनिषद ही वेदांत है। वेदांत नाम उपनिषद प्राणम। जगत के विषय में कहा ब्रह्म सत्यम जगन मिथ्या। ब्रह्म ही चरम सत्य है, ब्रह्म ही प्रस्थान त्रयी है, जिसमें हम उपनिषद, गीता और ब्रह्म सूत्र को ले लेते हैं। माया और जीवन के विषय में यह चिंतन है।
ब्रह्मसूत्र शंकराचार्य ने लिखा, ब्रह्मसूत्र वृत्ति उस पर लिखी दीपिका नाम से शंकरानंद ने, नैष्कर्म्य सिद्धि लिखा सुरेश्वराचार्य ने, न्याय सुधा जैन तीर्थ ने। ये हुए हमारे छह आस्तिक दर्शन। इसके पश्चात हम तीन नास्तिक दर्शनों की चर्चा करेंगे, जिसमें चारवाक दर्शन प्रथम है। चारु वाको इति चार्वाकः, चारु सुंदरम वचनम यस्येति चार्वाकः। आचार्य बृहस्पति ने इसका प्रणयन किया। लोकायतन दर्शन इसका दूसरा नाम है। इसके में चार पदार्थ माने गए, पृथ्वी, जल, तेज, वायु। चार इसमें द्रव्य माने गए, प्रत्यक्ष प्रमाण, जन्य ज्ञान, शरीर, जीव। सृष्टि को ईश्वर की इच्छा नहीं माना, ईश्वर को ये मानते नहीं हैं। सिद्धांतम इनका सिद्धांत है, यावत जीवेत सुखम जीवेत ऋणम कृत्वा घृतम पिबेत भस्मीभूतस्य देहस्य पुनरागमनम कुतः। जैन दर्शन, अर्हतः इमे अर्हतः जैनः, ये अरहत से अर्हत हैं और जैन हैं। बौद्ध दर्शन के उपरांत पूर्व में इस दर्शन का आविर्भाव हुआ। महावीर ने राग आदि को जीत लिया था, इसलिए जिन शब्द से इसको कथन किया गया, इसीलिए ये उनका दर्शन जैन दर्शन कहा गया। जैन दर्शन में नौ तत्व हैं, जीव, अजीव आदि। तीन इसके रत्न हैं, सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक चारित्र। सदाचार के लिए इसमें नियम है अहिंसा, सत्य और अस्तेय आदि। बौद्ध दर्शन, जैन दर्शन के पश्चात बौद्ध दर्शन का आविर्भाव हुआ। यह दो प्रकार का था, धार्मिक और दार्शनिक। चार इसमें प्रस्थान थे, वैभाषिक, सौत्रांतिक, योगाचार विज्ञानवादी और माध्यमिक। तीन इसमें रत्न थे, शील, समाधि और प्रज्ञा। पांच इसकी अविद्याएं थी, आलस्य, जन्म और मृत्यु, काम, क्रोध और विषाद। पंच इसके शीलत्व प्रसिद्ध हैं, जीव, हिंसा, चौर्य, व्यभिचार, असत्य भाषण और मद्यपान, ये पांचों कर्म इसमें निषिद्ध हैं। तो इस प्रकार हमने इस पाठ में छह आस्तिक भारतीय दर्शनों के बारे में परिचय प्राप्त किया और नौ हमारे नास्तिक दर्शन हैं, तीन जिनके बारे में हमने परिचय प्राप्त किया। इस प्रकार भारतीय परंपरा में नौ दर्शनों की कल्पना की गई है, जिनका आविर्भाव समय समय पर होता रहा। समय समय पे उन्होंने जीव, ब्रह्म, प्रकृति, पुरुष, योग, दर्शन एवं अन्य जो तत्व थे जैसे प्रमाण, प्रमेय, पदार्थ, द्रव्य, इनके भी कल्पना की, इनके भी सिद्धांतों को उन्होंने पूर्ण रूप से व्याख्या की। तो इस प्रकार जितने दर्शनों की भारतीय दर्शन में कल्पना की गई है, सबके सिद्धांत प्रामाणिक हैं, उनके ऊपर हम पूर्ण रूप से प्रमाण स्वरूप हम प्रक्रिया देख सकते हैं और ये संसार को, जगत की सृष्टि को बताने के लिए हमारे लिए बहुत सहायक दर्शन है। और जितने भी नास्तिक दर्शन हुए उनको भी हम नकार नहीं सकते हैं, उनका भी अपना एक महत्वपूर्ण स्थान है। इन नास्तिक दर्शनों के माध्यम से हमने भिन्न भिन्न विचारधाराओं के जो दार्शनिक थे उनके विचारों को जाना। जितने नास्तिक दर्शन हैं वह हमें भिन्न भिन्न प्रकार की शिक्षाएं दे रहे हैं। उनके जो सिद्धांत हैं वो प्रमुखतः आचार को लेकर चले। जैसे जैन दर्शन का सिद्धांत है अहिंसा परमो धर्मः, आचारः परमो धर्मः। तो इस प्रकार से सभी जितने भी दर्शन हैं हमें एक सन्मार्ग पर चलने की प्रेरणा देते हैं। बौद्ध दर्शन ने हमें अहिंसा, अस्तेय, चोरी न करना, धैर्य इत्यादि की हमें शिक्षा दी है। तो इस प्रकार से हम इन भारतीय दर्शनों के विषय में हमने कुछ परिचय प्राप्त किया। धन्यवाद।